नमस्कार दोस्तों मेरे youtube चैनल पर आपका स्वागत है दिन दीपक लगा कर पूजा की जाती है। तुलसी का पोधा आपकी जीवन में, आपकी ध्वारक की जाने वाली हर चीज के लिए शुप माना जाता है। इसलिए जब भी घर में तुलसी का पोधा लगवाएं, तब वास्तु अनुसार ये टिप्स जरूर अपनाएं। आप घर के आंगन में आगे या पीछे की तरफ भी लगा सकते हैं। तुलसी का पोधा रखते समय इस बात का हमेशा ध्यान रखें की तुलसी एक महीला पोधा है। इसलिए इसे हमेशा फूलों के पोधे के पास ही रखें। केक्टस और काटेदार पोधों के पास कभी तुलसी का पोधा नहीं रखना चाहिए। शाम के समय तुलसी के पोधे में दीपक जरूर लगाएं। कहा जाता है कि जो लोग दियाबत्ती के समय तुलसी में दीपक लगाते हैं। उन पर हमेशा महालक्ष्मी की क्रपा बनी रहती है। वास्तु शास्त्र के अनुसार तुलसी का पोधा वास्तु दोशों को खतम कर देता है। इसलिए तुलसी का पोधा आप उस इस्थान पर रखें जहां आपके घर में वास्तु त्रूटी हो। इसे घर की ऐसी जगए पर लगाया जाना चाहिए जो बहुत ही साफ और स्वच्छ हो। और नियमित रूप से इसकी साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। एसा माना जाता है कि पोधे के भीतर और आसपास बहारी धूल का आस्तित्व इसके अच्छे प्रभावों को कम कर सकता है। वास्तो शास्त्र में तुलसी के पोधे का बहुत महत माना गया है। तुलसी के पोधे को घर में लगाने से नकारात्मक ता दूर होती है और घर में सकारात्मक उड़जा का संचार होता है तुलसी का पोधा लगाते हुए हमेशा ध्यान रखे कि ये पोधा कभी भी दक्षिन दिशा में नहीं रखा जाना चाहिए ये आपके लिए अशुफ फल दायक हो सकता है हिंदु धर्म में हर धार्मिक कार्रे में तुलसी का उप्योग किया जाता है खास तोर पर यदि भगवान विश्नु का पूजन करने के लिए तुलसी बहुत आउशक मानी गई है भगवान विश्नु को तुलसी अति प्रिये है भगवान विश्नु की पूजा में किसी भी तरह से तामसिक चीजों का प्रियोग वर्जित है साथ ही तुलसी बहुत ही पवित्र होती है इसलिए जिस स्थान पर तुलसी का पोधा लगा हो वहाँ पर कभी भी मास या मदीरा का सेवन भूल कर भी ना करें अगर आपने घर में तुलसी का पोधा लगाया है तो उसकी सही देखभाल करना बहुत जरूरी होता है तुलसी के पोधे का ध्यान रखें कि वह सूखना नहीं चाहिए तुलसी को कभी बिना इसनान की ये हाथ नहीं लगाना चाहिए तथा मासिक धर्म के दोरान महिलाओं को तुलसी चूना वर्जित है जहां आपके घर में तुलसी का पोधा लगा है उसके आसपास कपड़े ना सुखाएं तथा जहाड़ू वच चपले कभी ना रखें तुलसी के आसपास साफ सफाई का पूरा ध्यान रखें यदि आपके घर की तुलसी सूख गई है तो उस स्थान पर तुरंत नया पोधा लगा दें सूखे हुए पोधे की लकड़ी को एसे ही न फेके उसे किसी नदी आदी में प्रवाइद कर दें तुलसी घोर रविवार, मंगलवार तथा एकादशी एवं सूरे ग्रहन और चंद ग्रहन के दिन नहीं तोड़ना चाहिए यदि आप इन सभी नियमों का पालन करते हैं तो तुलसी मा, अर्था, साक्षात, लक्ष्मी आप पर प्रसन होंगी और आपकी आर्थिक इस्तिति में सुधार होगा एवं आपके घर की सुक शान्ती में इजाफा होगा यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें उड़ नए वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें धन्यवाद